नमस्ते, सत श्री अकाल, अस्सलाम वालेकुम। मैं chef poonam आपके अपने चैनल पे लेके आई हूँ Raw Mango की khatti meethi chutney। ये chutney अक्सर गर्मियों में घर घर में बनाई जाती है और ये बच्चों को भी बहुत पसंद आती है। और इस chutney को आप पूड़ी, पराठा किसी के साथ भी खा सकते हैं। खाने में ये बहुत ही मज़ेदार लगती है। तो चलिए इसे फटाफट बनाना सीख लेते हैं। और अगर आप चैनल पे नए हैं तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। सबसे पहले हमें लेने हैं चार मीडियम साइज़ के कच्चे आम और इसका जो छिलका है इसे हमें हटा लेना है। और ऐसे ही हम सारे जो मैंगो हैं इसके छिलके हटा लेंगे और इसके बाद हम इसकी जो गुठली है उसे भी अलग कर लेंगे और इसे हमने दो दो टुकड़ों में कर लिया है। अब हमें लेना है एक कद्दूकस और सारे आम को हमें कद्दूकस करना है। और इन आमों में अभी जालियां नहीं पड़ी हैं, इसलिए आप इसको कद्दूकस करके बना सकते हैं और बहुत ही अच्छी chutney बनके तैयार होगी। और ये देखिए कद्दूकस हो चुका है। कढ़ाई में हमने one tablespoon vegetable oil add किया है और उसे गर्म कर लिया है। वन टीस्पून इसमें बनारसी राई ऐड करेंगे और वन टीस्पून इसमें सौंफ ऐड करेंगे और इसका फ्लेवर इसमें बहुत अच्छा आता है। और इसके साथ साथ हमें ऐड करना है हाफ़ टी स्पून कलौंजी और अब हम इसमें ऐड करेंगे हाफ़ टी स्पून ज़ीरा और इसके साथ साथ हमें ऐड करना है हींग। और हींग जो है वन फोर्थ टी स्पून ही ऐड करें, बहुत ज़्यादा हींग इसमें ना ऐड कीजिए। और सारी चीज़ों को हमें क्रैकल होने तक पकाना है और जब ये अच्छी तरीके से भुन जाते हैं तो जो chutney होती है उसमें इसका फ्लेवर बहुत अच्छा आता है। तो इसे अच्छी तरीके से आप भून लीजिए। और देखिए क्रैकल कितनी अच्छी तरीके से हो रहे हैं। और इसमें हमने तीन से चार कली लहसुन के लिए है, इसे हमने चॉप कर लिया है, इसे भी इसमें ऐड कर देंगे। और सूखी हुई लाल मिर्च ऐड करेंगे दो से तीन, जितना भी आपको पसंद है आप ऐड कर सकते हैं। और इसे हमें कुक करना है जब तक जो लहसुन है वो थोड़े से गोल्डन ना हो जाए तब तक आप इसे भुनिए। ये दो से तीन मिनट में भुन जाते हैं और दो से तीन मिनट हो चुके हैं और जो लहसुन था उसका कलर चेंज हो गया है। अब इसमें हम कद्दूकस किया हुआ Raw Mango ऐड करेंगे और ये देखिए इसको हमें दो से तीन मिनट तक ही भुनना है जब तक जो मैंगो है इनका कलर ना चेंज हो जाए। और ये सारा काम हमें मीडियम फ्लेम पे करना है, हाई फ्लेम पे बिल्कुल ना करें वरना आपके जो मैंगो हैं वो नीचे से जल जाएंगे। तो ये देखिए इसका कलर चेंज हो चुका है। वन टीस्पून इसमें कश्मीरी मिर्च ऐड करेंगे और हाफ़ टी स्पून इसमें हल्दी पाउडर ऐड करेंगे, इससे इसका कलर काफ़ी अच्छा आएगा। इसे भी हमें दो से तीन मिनट तक भुनना है जिससे कि जो हल्दी का कच्चापन है वो दूर हो जाए। और ये देखिए बहुत ही अच्छी तरीके से भुन चुका है। अब इसमें हमें ऐड करना है हाफ़ कप ये नॉर्मल टेम्परेचर का पानी है, उसे ऐड कर देंगे और एक कप हम इसमें गुड़ ऐड करेंगे और इसे हमने छोटे छोटे पीसेस में कर लिया है जिससे बहुत ही जल्दी से मेल्ट हो जाए और इसे हमें भुनना है। और ये जो है बहुत ही अच्छा लगता है पराठे के साथ में। कभी आपका सब्ज़ी बनाने का मन ना हो तो आप इसे बना के रख सकते हैं स्टोर करके। और इसे अब हम कवर करके एकदम स्लो फ्लेम पे भुनेंगे। और ये देखिए बहुत ही अच्छी तरीके से भुन चुका है, दो से तीन मिनट में ही ये भुन जाता है। और अब इसमें हम कुछ जो है स्पाइसेस ऐड करेंगे, जिसमें हमने चाट मसाला लिया है हाफ़ टी स्पून और हाफ़ टी स्पून इसमें सॉल्ट ऐड करेंगे, हाफ़ टी स्पून इसमें ज़ीरा पाउडर ऐड करेंगे। ज़ीरा पाउडर का फ्लेवर बहुत अच्छा आता है chutney में। और इन सारे मसालों को हम अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे। और जब ये मिक्स हो जाएंगे तो फिर इसका फ्लेवर बहुत ही अच्छा आएगा।
इसे कवर करके दो से तीन मिनट तक कुक करेंगे। और इस chutney को बनाने में जो मैंगो होते हैं उस पर डिपेंड करता है कि आपको इसमें कितना गुड़ ऐड करना है, कितना खट्टा है मैंगो उस पर डिपेंड करता है। तो अगर आपको कम लगे तो आप इसमें गुड़ और भी ऐड कर सकते हैं।
chutney बनके रेडी हो चुकी है और इसका कलर बहुत अच्छा आया है और ठंडी होने पे थोड़ी सी थिक हो जाती है, तो इस बात का आप ध्यान रखें और इसे ज़रूर ट्राई कीजिएगा। और अगर आपको मेरी रेसिपीज़ अच्छी लगती हैं तो वीडियो को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करना, साथ ही साथ बेल आइकन दबाना बिल्कुल ना भूलें, जिससे मेरे नए नए वीडियोस के नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंचे। अब मैं मिलूंगी अपनी एक नई रेसिपी के साथ।